Hello everyone, welcome to Logical Education. I am Raksha Raghuvanshi और इस लेक्चर में हम zero click attack के बारे में डिस्कस करेंगे और Pegasus के बारे में डिस्कस करेंगे। Pegasus क्या है? ये एक spyware है। Spyware क्या होता है, Pegasus क्या है, किस तरह से वर्क करता है, zero click attack क्या है, ये सारी चीज़ें हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। ये काफ़ी न्यूज़ में है अभी रिसेंटली, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरे वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, प्लस इंस्टा पर आप मुझसे क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। चलिए अब बात करते हैं इस लेक्चर में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, ये रिसेंट न्यूज़ में है कि spyware जिसका नाम है Pegasus, ये अभी न्यूज़ में फिर से आया है। इससे पहले भी आया था 2018 में, ठीक है। Which has now the ability to zero click attack. इस Pegasus spyware जो अभी वापस से ये आया है, अब इसकी एबिलिटी है zero click attack की। तो यहाँ पे हम इस लेक्चर में ये तीन चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। Spyware क्या होता है, Pegasus क्या है और zero click attack क्या है, ठीक है। ये 2018 में भी न्यूज़ में था, अब वापस से आया है। क्यों है? देखिए, अभी एक ब्रोशर आया है, ये पब्लिश किया है सिटीजन लैब, ये कैनेडियन साइबर सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन है। इसने एक ब्रोशर पब्लिश किया है जिसमें बोला गया है कि वर्ल्ड के काफ़ी सारे फ़ोन नंबर्स के बारे में बताया गया है। इनमें है 300 इंडियन फ़ोन नंबर्स, ठीक है। इस लिस्ट में है, एक लिस्ट निकाली है इन्होंने जिसमें 300 इंडियन फ़ोन नंबर्स हैं विच टारगेटेड बाय Pegasus, जिनको टारगेट किया गया है Pegasus के द्वारा। ये, ये एक spyware है, ठीक है, जिसके द्वारा ये इंडियन फ़ोन नंबर जो है वो टारगेट किए गए हैं। अब इसमें काफ़ी सारे फ़ोन नंबर्स हैं जो पॉलिटिशियंस के हैं, अपोजिशन के हैं और कुछ जर्नलिस्ट के फ़ोन नंबर्स हैं, ठीक है। तो बड़े बड़ी हस्तियों के इसमें नंबर हैं जिनको टारगेट किया गया इस लिस्ट में, ऐसा बोला गया है, इस सिटीजन लैब ने बोला है। इस पर फिर जो हमारे IT minister हैं इन्होंने रिप्लाई किया एटीन्थ को। इन्होंने बोला कि presence of phone number in the data doesn't reveal whether a device was infected with Pegasus और subject to an attempted hack. इसमें बोला गया है कि ऐसा नहीं है कि जो फ़ोन नंबर आपने बोले हैं इस डेटा में फ़ोन नंबर जो है उसका मतलब ऐसा नहीं है कि ये जो जिन लोगों के फ़ोन नंबर हैं उनका डिवाइस जो है वो उसको हैक करने की कोशिश की गई है, उसमें Pegasus से इन्फेक्टेड है वो। ये क्या है इसके बारे में बताऊंगी तब आपको समझ आएगा।
एक्चुअली ये सब चीज़ें, ये इतना हल्ला क्यों मच रहा है इस पर, इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। देखिए, ये जो 300 फ़ोन नंबर हैं, इसको ये जो लैब है इन्होंने बताया है कि इस पर Pegasus का अटैक हुआ है, Pegasus के द्वारा टारगेट किए गए हैं। अब ये जिस, ये जो Pegasus है उसको बनाने वाली कंपनी ने बोला है कि हम सिर्फ और सिर्फ ये सॉफ्टवेयर जो है वो किनको देते हैं, जो सॉवरेन एंटिटी होती है ना उनको देते हैं। सॉवरेन प्लेयर्स क्या होते हैं, जैसे हमारी कंट्री में सॉवरेन प्लेयर कौन है, हमारी गवर्नमेंट है, ठीक है। तो इसका मतलब कि ये जो हैकिंग करा रही है, ये जो टारगेट करा रही है फ़ोन को, वो हमारी गवर्नमेंट हो गई, इनडायरेक्टली देखा जाए तो हमारी गवर्नमेंट हो गई। तो इस पर हमारी गवर्नमेंट ने बोला है कि नहीं, ऐसा नहीं है, इस लिस्ट में ये जो नंबर है वो वो आने का मतलब ये नहीं है कि इसको Pegasus के द्वारा ये इन्फेक्टेड है या अटेम्प्ट किया गया है हैक करने का, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा है, अभी कुछ इस पर फाइनल डिसीजन नहीं है, बस इतना है कि कुछ नंबर इस लिस्ट में आए हैं और उस पर गवर्नमेंट ने इसका आंसर दिया है, ठीक है। तो हमें ये सब तो पढ़ना नहीं है, ये तो एग्जाम में नहीं आएगा। हमें पूछा जाएगा कि Pegasus क्या है, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में इस वजह से ये spyware क्या होता है और Zero Click Attack का क्या मतलब है, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें हम समझते हैं इस लेक्चर में। देखिए, अब सबसे पहले समझते हैं कि spyware क्या होता है। Spyware एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर ही होता है जैसे बाकी सभी सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है। सेम उसी तरह से सॉफ्टवेयर होता है, कंप्यूटर में या मोबाइल में डलता है, जैसे आपकी ऐप होते हैं ना तो उनमें सॉफ्टवेयर वगैरह होते हैं, तो वही सॉफ्टवेयर ये भी होता है। लेकिन ये किसी भी डिवाइस को, मतलब उसके लिए मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, उसको हैक करने के लिए, गलत नुकसान पहुंचाने के लिए बेसिकली ये बनाया जाता है, ठीक है। इसके नाम से आपको समझ आ रहा होगा, स्पाई प्लस वेयर दो वर्ड से है। वेयर लिया गया सॉफ्टवेयर से, ठीक है, सॉफ्टवेयर है, वेयर इज सॉफ्टवेयर, और स्पाई का मतलब क्या है, जो स्पाइंग एक्टिविटीज़ करे, ठीक है। तो इसको डिज़ाइन किया गया है स्पाइंग एक्टिविटीज़ के लिए। स्पाइंग एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, जैसे कि डेटा गैदर करना, लाइक मेरे मोबाइल में ये अगर spyware आ जाता है तो कोई सा भी spyware, ठीक है, अकेला यही नहीं है, बहुत सारे spyware हैं, तो कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर, मैलिशियस सॉफ्टवेयर मेरे मोबाइल में, मेरे लैपटॉप में आ जाता है तो वो मेरे लैपटॉप से, मेरे मोबाइल से डेटा गैदर करेगा, ठीक है, और उसको थर्ड पार्टी कुकीज़ को, या जो हैकर है, जो जिसने इसको डिज़ाइन किया है, जो अटेम्प्ट कर रहा है, उसके पास मेरा पूरा का पूरा डेटा चला जाएगा, ठीक है, विदाउट योर कंसेंट, आपके जाने पहचाने बिना, आपकी मर्जी के बिना आपका सारा का सारा डेटा दूसरे के पास पहुंच जाए। ये काम होता है spyware का, ठीक है। तो एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है जो स्पाइंग एक्टिविटीज़ के लिए डिज़ाइन किया जाता है, ओके, दैट इज spyware. अब बात आती है कि ये जो Pegasus है वो क्या है, तो Pegasus भी एक spyware ही है, मतलब कि एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है जो हैकिंग के लिए बनाया जाता है, ठीक है।
इट स्पाई ये किस तरह से स्पाई करता है? On people through their phones, ठीक है, उनके फ़ोन के थ्रू स्पाई करता है ये। ओके, तो ये फ़ोन पे करेगा बेसिकली, आपके फ़ोन पर। ओके, इसको किसने डेवलप किया है? इसको इजरायली कंपनी एनएसओ ग्रुप ने डेवलप किया है। ये इसका लोगो है, इजरायली कंपनी है एनएसओ ग्रुप, ठीक है, इसने किया। और इस कंपनी ने बोला है कि हम ये जो सॉफ्टवेयर है ना वो हम सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट को ही देते हैं, मतलब गवर्नमेंट को नहीं, जो भी सॉवरेन प्लेयर्स हैं उनको देते हैं, ठीक है। तो इन्होंने ऐसा बोला है। ओके, इस पर फिर हमारी गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं, हमने तो इस तरह का कुछ किया ही नहीं है, तो फिर किस तरह से ये लोगों के मोबाइल में इस तरह से पता चल सकता है कि भाई ये जो ये 300 नंबर जो दिए हैं, ये जो लिस्ट दी है, उन पर ये अटैक कराया गया है। तो इस तरह की न्यूज़ चल रही है। अभी इसका कुछ रिजल्ट नहीं आया, गवर्नमेंट सही है, ये ये सही है, ऐसा कुछ रिजल्ट नहीं आया, तो न्यूज़ में चल रहा है अभी ये, ठीक है। Pegasus works by sending an exploit link. अब ये Pegasus किस तरह से वर्क करता है? देखिए, Pegasus एक सॉफ्टवेयर ही है। सॉफ्टवेयर बेसिकली आपने अगर हैकिंग सुनी होगी तो आपको पता होगा कि किस तरह से हैकिंग की जाती है, किस तरह से अटेम्प्ट किया जाता है हैक करने का, या किस तरह से हमारे मोबाइल का डेटा दूसरी मोबाइल या लैपटॉप किसी भी चीज़ का, टैब का, इन सब का डेटा किस तरह से दूसरे के पास पहुंचाया जा सकता है, किस तरह से हमारे लैपटॉप मोबाइल को करप्ट करते हैं। तो ये जो Pegasus है ना, वो वर्क करता है सेंडिंग एन एक्सप्लॉइट लिंक, कोई लिंक भेजी जाती है, ठीक है। जैसे कि मेरे ईमेल के थ्रू, whatsapp के थ्रू कोई लिंक आई मेरे पास, आपके पास भी आती है अननोन लिंक। आपने सुना होगा कि अननोन लिंक आपके पास आए तो आप उस पर क्लिक मत करिए, इस तरह से सुना होगा आपने। क्यों? क्योंकि कई सारी आपने देखा होगा आप उन लिंक पर क्लिक करते हैं, कुछ भी आपके मोबाइल में ऐप वगैरह इंस्टॉल हो जाती है, फिर आपका मोबाइल की मेमोरी भर जाती है, वो फिर स्लो चलने लग जाता है। इतनी मेमोरी का नहीं भरती है बट स्टिल वो स्लो चलने लग जाता है, ख़राब होने लग जाते हैं, ठीक है। कई सारी हमारी आ, मतलब जैसे कि कुछ हमारा कैमरा की मेमोरी या हमारे फ़ोटोज़ वगैरह, कई बार ऐसा होता है कि इनका एक्सेस भी ले लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह का काम होता है इन सॉफ्टवेयर्स का, ठीक है। ये जो मैलिशियस सॉफ्टवेयर्स होते हैं, तो ये जो सॉफ्टवेयर है, ये जो Pegasus, वो भी किस तरह से आता है, एक लिंक आपको भेजी जाती है, तो आपको जीमेल के थ्रू, whatsapp के थ्रू, किसी भी तरह से लिंक आ गई, आपने उस पर क्लिक किया और आपके इसमें इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। अब if user click on the link, malware और the code is installed on users phone, ठीक है, उसके फ़ोन पर इंस्टॉल हो जाता है। ये बात थी जब ये इनिशियली बना था। अब इसका न्यू वर्जन आया है, जैसे कि आप देख रहे हैं ना, कोरोना के न्यू न्यू वर्जन आते जा रहे हैं, पहले से ज़्यादा डेंजर होता जा रहा है नया जो कोरोना आ रहा है वो, ठीक है। देख रहे हैं आप डेल्टा वेरिएंट ये सब नए नए बदलते जा रहे हैं और डेंजर आते जा रहे हैं, फर्स्ट वेव से ज़्यादा डेंजर आई सेकेंड वेव। तो सेम उसी तरह से इसमें क्या है कि अपडेट होते जाते हैं, ये सॉफ्टवेयर भी अपडेट होते हैं और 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 अच्छे बनते जाते हैं, इनके हिसाब से अच्छे, लेकिन जिनका हैक कर रहे हैं मोबाइल उनके हिसाब से बुरे, ठीक है।
ओके, तो वही चीज़ है कि पहले तो इसमें लिंक पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा और फिर उसके बाद पूरा का पूरा हैकिंग स्टार्ट होगी या जो भी इनका वर्क स्टार्ट होगा। लेकिन अभी इसका जो न्यू वर्जन आया ना Pegasus का, उसमें आपको लिंक पर क्लिक करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपके पास ईमेल के थ्रू या मैसेज के थ्रू आपके पास कोई लिंक आई, आप उस पर क्लिक भी नहीं कर रहे हैं, स्टिल वो आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जा रहा है। इसको बोलते हैं zero click attack. मतलब आपसे बोला जाता है कि ऐसी अननोन लिंक आए तो आप उस पर क्लिक मत करिए, क्लिक करें तो दूसरे ब्राउज़र में ओपन करिए, इस तरह की बातें आपने सुनी होंगी। लेकिन यहाँ तो दिक्कत ये है कि मैंने क्लिक भी नहीं किया फिर भी मेरे में इंस्टॉल हो गया, ठीक है। तो ये नया वर्जन है Pegasus का जिसमें क्लिक करने की भी ज़रूरत नहीं है, वो आपके मोबाइल में अपने आप इंस्टॉल हो जाएगा। इसको बोलते हैं zero click attack. ये और भी ज़्यादा डेंजर हो गया, समझ रहे हैं आप कितना डेंजर हो गया कि आपको क्लिक करने की ज़रूरत ही नहीं है, अपने आप हो गया, ठीक है। अब इससे भी बड़ी बात क्या है कि खुद ही इंस्टॉल हो गया, ये तो ठीक है। फिर उसके बाद जब ये एक बार इंस्टॉल हो जाता है ना, तो attacker has complete access to user phone. मेरे मोबाइल पर अगर Pegasus का अटैक किया है किसी ने, तो वो अटैकर जो है ना उसके पास पूरा का पूरा एक्सेस हो जाएगा मेरे फ़ोन का, इवन मुझसे भी ज़्यादा, जितना मेरे पास एक्सेस है ना उतना ही उसके पास होगा, ठीक है। मेरे मोबाइल का पूरा का पूरा एक्सेस उस पर्सन के पास हो जाएगा जिसने अटैक कराया इससे, ठीक है, समझ गए। ये है Pegasus. तो ये फ़ोन पर अटैक इस तरह से होता है, क्लियर है, ठीक है। अब इसके बाद क्या है कि ये पहली बार आया है क्या? तो नहीं, ऐसा नहीं है। Spyware इससे पहले भी न्यूज़ में आया था। सबसे पहले ये 2018 में न्यूज़ में ज़्यादा फैला था, 16 में सबसे पहले आया था, फर्स्ट रिपोर्ट हुआ था on Pegasus spyware operation emerge in 2016। ये हुआ था अहमद मंसूर जी पर, ये ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं यूएई के, इन पर टारगेट किया गया था। इनके आईफोन 6 में एक एसएमएस लिंक आई थी, उसके थ्रू इन पर टारगेट किया गया था, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ पे हुआ था, उसके बाद फिर ये चलता रहा थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत, फिर अभी वापस से ये चीज़ सामने आ रही है। तो Pegasus delivers a chain of zero day exploit to penetrate security features and install without user knowledge और परमिशन। लाइक मेरी मोबाइल में कोई चीज़ इंस्टॉल हो रही है तो मुझे उसके बारे में पता होता है, आपके में इंस्टॉल हो रही है तो आपसे पहले परमिशन ली जाती है, you want to install it, इस तरह से। लेकिन मुझे नॉलेज ही नहीं है, मुझे पता ही नहीं है, मेरी परमिशन ही नहीं ली जा रही, उससे पहले ही उसके बिना ही ये इंस्टॉल हो जा रहा है। और ये हमारे मोबाइल की सिक्योरिटी फीचर को पेनेट्रेट कर देता है, ख़त्म कर देता है। ये एक चेन डिलीवर करता है, ZeroDayExploit. इसको समझते हैं ZeroDayExploit क्या होता है, ठीक है। इस तरह से ये हमारे फ़ोन की सिक्योरिटी फीचर है उसको पेनेट्रेट कर देगा। लाइक हमारे में बहुत सारी ऐप्स होती हैं, जैसे गूगल पे वगैरह है, मनी ट्रांसफ़र की ऐप होती हैं, इसके अलावा फ़ोन में फ़ोटोज़ वीडियोज़ वगैरह हैं, तो पूरे सिक्योरिटी फीचर हमारे ख़त्म हो गए, ठीक है। हमारी जो डेटा है वो दूसरे के पास पहुंच जाएगा, तो ये काफ़ी कंसर्न वाली बात है। Pegasus spyware operation live in 45 countries at a time. अब इसके जो ऑपरेशंस हैं वो कितनी कंट्रीज़ में एक साथ रह सकते हैं? 45 कंट्रीज़ में। समझ रहे हैं कितनी सारी कंट्रीज़ में एक साथ ये वर्क कर सकते हैं। ओके, ठीक है। अब एक टर्म आया था ZeroDayExploit, ये क्या होता है? देखिए, कोई भी सॉफ्टवेयर आता है ना तो उसमें कुछ ना कुछ बग रहता है। बग मतलब आ, कुछ एरर रहती है, ठीक है, लाइक चोट हो गई आपकी, तो सेम इसी तरह से आपकी मोबाइल वगैरह अपडेट होते हैं। अपडेट क्यों आते हैं? क्योंकि कुछ ना कुछ बग या कुछ ना कुछ एरर है, कुछ कमी है, उसको फिर सही करके दूसरा अपडेट आया आपके मोबाइल में, जिससे जो पुरानी एरर थी वो सही हो गई। ये होता है बेसिकली। ये जो ZeroDayExploit जो होती है ना, वो कंप्लीट अननोन वल्नरेबिलिटी है, मतलब एक ऐसी एरर जिसके बारे में किसी को नहीं पता, इवन जो सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर है ना उसको भी नहीं पता। लाइक हम भगवान तो है नहीं कि सब चीज़ें अच्छी बना दें, तो सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर भी है, कुछ ना कुछ तो बग रह ही जाता है, कुछ ना कुछ एरर रह ही जाती है लैपटॉप में, मोबाइल में, किसी भी चीज़ में, ठीक है। तो जो सॉफ्टवेयर बनाने वाला जो मैन्युफैक्चरर है ना, उसने कुछ ना कुछ कमी छोड़ी, उसको भी नहीं पता इस कमी के बारे में, ठीक है, क्या इसमें प्रॉब्लम है, क्या इसमें एरर है, वो एरर को उस सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर को भी नहीं पता उस बारे में। अब जब उसको पता ही नहीं होगा तो उसको वो फिक्स कैसे करेगा, उसको सही कैसे करेगा, तो उसके लिए पैच नहीं होगा। लाइक हमें चोट लग गई तो हम बैंडेड लगा दें, लेकिन मुझे पता ही नहीं कि मुझे चोट लगी है तो मैं बैंडेड कैसे लगाऊंगी। तो वही बात है कि सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर को भी इसके बारे में नहीं पता, तो इसका पैच अवेलेबल नहीं है और इस वजह से ये फिक्स नहीं होती। इस जो ये जो एरर है ना, ये जो ये जो प्रॉब्लम है जो सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर को भी नहीं पता, हमें भी नहीं पता, ये उस अटैकर को पता चल जाए मान लो, और वो उसी के थ्रू अटैक कर दे, ये चीज़ होती है, ठीक है। अब इन द स्पेसिफिक केसेस, कुछ केसेस हुए थे लाइक एप्पल और whatsapp के प्रीवियस केसेस, इनमें जो बग आया था, इनमें जो ये जो ये वाला जो अटेम्प्ट हुआ था ना Pegasus वाला, ये इन पर जब whatsapp और एप्पल के केसेस में हुआ था, तो ना तो कोई भी कंपनी लाइक whatsapp या एप्पल, किसी को भी नहीं पता था इस बग के बारे में, इस इस सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी के बारे में जिस पर ये अटैक हुआ था, which was use to exploit the software जो यूज़ की गई थी इस तरह से, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि किसी भी सॉफ्टवेयर में, लाइक ये whatsapp है, एप्पल की किसी भी किसी भी थोड़ा सा भी बग है, थोड़ी सी भी उसमें कोई अननोन वल्नरेबिलिटी है जिसके बारे में सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चरर है उसको भी नहीं पता, ठीक है, तो वहाँ उसके थ्रू टारगेट किए गए थे। ओके, ठीक है। अब बात आती है कि एक बार अगर ये Pegasus आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाता है तो फिर किस तरह से वर्क करेगा, क्या होगा आपके मोबाइल का। तो लाइक हमें पता नहीं चला, हमने क्लिक भी नहीं किया और हमारे मोबाइल में ये इंस्टॉल हो गया। तो जब हमारे मोबाइल में ये इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद ये क्या करता है, send back the targets private data, जिसको भी टारगेट किया, लाइक अगर मेरा मोबाइल टारगेट किया तो मेरा प्राइवेट डेटा है उसको सेंड कर देगा, मेरे पासवर्ड्स को, Contact list, calendar, event, text message, live video calls और पॉपुलर मैसेजिंग ऐप, ठीक है। ये जो पॉपुलर मैसेजिंग ऐप है इनसे सारी की सारी चीज़ें, हम मेरी जो प्राइवेट चीज़ें वो चली जाएंगी। मतलब कि जो भी, जैसे कि कैमरा है, ठीक है, तो कैमरा यूज़ कर लेगा, पासवर्ड्स जो हैं वो सारे के सारे, अ, मेरा जो प्राइवेट डेटा है वो यहाँ से चला जाएगा बेसिकली, ठीक है। किसके पास, जो, अ, जिसने अटैक किया है उसके पास, ओके। ये मेरे मोबाइल के कैमरा को, माइक्रोफोन को टर्न ऑन कर सकता है, ऑफ कर सकता है। लाइक कोई भी मेरी एक्टिविटी चल रही है, camera video turn on off हो जाती है, ठीक है। तो क्या हो गया, मेरी कंसर्न के बिना, मतलब मुझसे पूछे बिना, मेरी कंसर्न के बिना वो मेरा, अ, वीडियो बन रही है, जो भी है, ठीक है। तो ये बेसिकली इसका डर रहता है इसमें। कैन ऑल्सो एक्सेस ईमेल, ये ईमेल को एक्सेस कर सकता है, एसएमएस को, लोकेशन ट्रैक कर सकता है, network detail, device setting, browse history, ठीक है, डेटा जो है वो सब एक्सेस कर सकता है। मतलब आपका पूरा का पूरा मोबाइल एक्सेस कर सकता है अगर ये एक बार आपके मोबाइल में आ जाता है तो, ठीक है। All of this take place without the user knowledge, ठीक है, जिसको भी टारगेट किया है उस यूज़र की नॉलेज के बिना ही ये सब चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा और क्या-क्या हो जाता है, ये तो हो ही जाता है, सारे का सारी चीज़ें बता दी मैंने, सब हो गया। ये आपके पासवर्ड प्रोटेक्टेड डिवाइसेस जो है ना उनको एक्सेस कर सकता है। मतलब हम बोल रहे हैं कि हमारे में तो पासवर्ड है, कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन पासवर्ड प्रोटेक्टेड डिवाइसेस को भी एक्सेस कर सकता है। और ये टोटली ट्रांसपेरेंट रहता है। अब इसने अटैक किया, ठीक है, हमारी सारी की सारी चीज़ें दूसरे के पास पत-, पहुंच गई, लेकिन हमें पता तो चल जाए, लेकिन हमें पता ही नहीं चलता, ट्रांसपेरेंट रहता है। No trace leaving on the device, मतलब कि लाइक मेरा डिवाइस है ना, तो मेरे डिवाइस पे मुझे कुछ पता ही नहीं चलेगा कि इसमें कुछ हलचल हुई है, कुछ हुआ है, ठीक है। तो कोई भी ये सबूत पीछे नहीं छोड़ता, ठीक है, ये बड़ी बात है। फिर इसके अलावा देखिए, हमारे मोबाइल में कोई भी वायरस आता है तो हमें कैसे पता चलता है वायरस का? हमारी बैटरी जो होती है ना वो जल्दी डिस्चार्ज होने लग जाती है, तो ये बहुत कम बैटरी कंज्यूम करता है, तो बैटरी भी डिस्चार्ज नहीं हो रही जिससे हमें पता चले। मेमोरी भी कम लेता है, consume minimal memory, minimal data consume करता है, तो मतलब बहुत छोटी सी मेमोरी है इसकी, मतलब बहुत कम मेमोरी में आ जाता है, तो हमारी जो मेमोरी है वो भी कम यूज़ करेगा, डेटा कम यूज़ करेगा, ठीक है, बैटरी कम यूज़ करेगा, तो हमें पता ही नहीं चल पा रहा। फ़ोन स्लो भी नहीं हो रहा, हैंग भी नहीं हो रहा, बैटरी भी डिस्चार्ज नहीं हो रही, तो पता कैसे करें, ठीक है। No suspicion in more alert user, ठीक है। A self destruct mechanism in case of risk of exposure, very very important. देखिए पासवर्ड प्रोटेक्टेड डिवाइसेस में आ गया, ट्रांसपेरेंट रहता है जिससे हमें पता ही नहीं चलता कि कुछ हलचल हो रही है मोबाइल में, बैटरी वगैरह भी कम कंज्यूम कर रहा है तो पता ही नहीं चल रहा। लेकिन फिर भी बाई चांस मान लीजिए हमें पता चल गया और हमने एंटीवायरस डाल दिया अपने मोबाइल में, हमने एंटीवायरस डाल दिया, तो वो पहली बात तो वो डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। अगर मान लीजिए वो डिटेक्ट कर भी रहा है तो इसमें एक बहुत बड़ी ये फैसिलिटी रहती है इसमें, इसके मैकेनिज्म में, कि ये सेल्फ डिस्ट्रक्ट हो जाता है, मतलब खुद ही खुद को ख़त्म कर लेगा। उस एंटीवायरस के पता चलने से पहले ही इसको लग रहा है ना कि यार खतरा आ गया तो खुद को ही मार लेगा ये, ठीक है। जब एक्सपोजर का रिस्क होता है तो ये सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर लेता है, ठीक है। Ability to retrieve any file for deeper analysis, कोई भी फाइल है उसको रिट्रीव कर सकता है, ठीक है, डीपर एनालिसिस के लिए रिस्टोर कर सकता है, ठीक है। Pegasus can work on BlackBerry, Android, iOS जो आईफोन है, और ये जो सिम्बियन नोकिया के जो मोबाइल आते थे पहले, ठीक है, ये इन सभी डिवाइस पर वर्क करता है। तो ये सभी बड़ी बड़ी कंपनी है, ठीक, इन्हीं सबके मोबाइल यूज़ करते हैं, तो इन सब पर वर्क करता है ये। तो इतना खतरनाक है ये, ठीक है। अब ये whatsapp को किस तरह से एक्सप्लॉइट करता है? whatsapp पर इंस्टॉल होने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक मिस कॉल की ज़रूरत है। किसी अटैकर ने आपके मोबाइल में मिस कॉल किया, मतलब whatsapp मिस कॉल किया, ठीक है, और ये इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। कोई क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, no clicking on misleading links is required, कोई लिंक नहीं भेजेंगे। अब जो नया वर्जन है उसकी बता रही हूँ, ठीक है, तो कोई लिंक नहीं आएगी, सिर्फ और सिर्फ एक मिस कॉल आया और ये इंस्टॉल हो गया, ठीक है। Pegasus had exploited the video voice call functions which had zero day security flaw, ठीक है। तो ये मैं आपको सिक्योरिटी फ्लो बता ही चुकी हूँ, जिसके बारे में पता ही नहीं है, तो ये करता है। इसके अलावा नो मैटर, अब यहाँ पे आपके पास मिस कॉल आया था ना, तो ज़रूरी नहीं है कि आपने वो कॉल अटेंड किया हो, ठीक है, कॉल अटेंड करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही हो जाएगा। आपने कॉल भी अटेंड नहीं किया तो भी इंस्टॉल हो जाएगा। Flaw allowed for malware to be install anyway, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आपने कोई कॉल मतलब पिक किया हो तब इंस्टॉल हो, वो बिना पिक किए ही इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये इस तरह से ये जो whatsapp है उसको एक्सप्लॉइट करता है। Okay, how do zero click attack work. अब Zero Click Attack के बारे में मैंने बताया था कि आपने क्लिक भी नहीं किया तो भी ये अटैक हो जाता है। ये किस तरह से वर्क करता है, तो देखिए, it helps spyware gain control over a device, ठीक है। Zero Click Attack है मतलब कि हमें पता ही नहीं चल रहा और हमारी कंसर्न के बिना ही, हमसे पूछे बिना ही ये काम हो रहा है, ठीक है। It helps spyware, ये जो भी spyware है उसको हेल्प करता है कि वो गेन करे control over a device. Obviously मतलब ज़्यादा कंट्रोल होगा कि मेरी, मुझसे पूछे बिना, मेरी सहमति के बिना ही काम चल रहा है मेरे मोबाइल में, ठीक है। विदाउट ह्यूमन इंट्रैक्शन और ह्यूमन एरर, मेरी कोई गलती भी नहीं है, ह्यूमन इंट्रैक्शन नहीं है तो भी काम चल रहा है इनका। तो so all awareness about how to avoid a phishing attack और which links not to click are pointless. जैसे हम फिशिंग अटैक किसको बोलते हैं, लाइक like हम कोई भी जो गलत लिंक है उन पर हम क्लिक कर देते हैं तो वो फिशिंग अटैक है, वो लिंक्स हमारे पास आ रही हैं। कोई हमने वेबसाइट वगैरह ओपन की, वहाँ पे फिशिंग अटैक होता है तो वो कोई भी आपके पास इस तरह से एक पॉपअप आ जाता है, आप इसको इंस्टॉल करो, आपसे पूछा भी, मतलब आपको पता भी नहीं होता कि आप क्या इंस्टॉल कर रहे हो, यस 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 करते जाते हो और हो जाता है, ठीक है। तो बेसिकली काफ़ी तरह के फिशिंग अटैक रहते हैं, तो बेसिकली वही समझिए लिंक वगैरह से आपके पास हो रहा है, तो आपको किस लिंक पर क्लिक करना है किस पे नहीं करना, ये भी ख़त्म हो गई बात, ठीक है, कि आ, किस लिंक पर कौन सी फिशिंग साइट है, ये सब चीज़ें आपको जानना पॉइंटलेस हो गया, ठीक है, कोई मतलब नहीं है इसका, ये अपना काम चलाएगा इसके बिना भी। अब अगर ये इतना डेंजरस है तो फिर हम इसको कैसे रोकेंगे, हमें तो कुछ पता ही नहीं चल रहा है। किसी लिंक पे क्लिक कर नहीं रहा है तो भी इंस्टॉल हो जा रहा है, whatsapp कॉल पिक कर नहीं रहा तो भी इंस्टॉल हो जाता है। अब जाके उस पर्सन के whatsapp का मोबाइल बंद करके आए क्या कि हमें कॉल ना करें, ठीक है। तो किस तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं, तो कुछ प्रिवेंट हम कर सकते हैं, हालांकि इसको डिटेक्ट करना हार्ड है और इसी वजह से प्रिवेंट करना और ज़्यादा हार्ड है, क्योंकि हम अगर डिटेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, हमें चोट के बारे में पता ही नहीं है, तो हम उसको प्रिवेंट कैसे करेंगे, उसको सही कैसे करेंगे, बैंडेज कैसे लगाएंगे उस पर, ठीक है। अब डिटेक्शन हार्ड है तो इस वजह से जो प्रिवेंट करना हार्ड है और डिटेक्ट करना हार्ड है। Detection become even harder in encrypted environment. जो इनक्रिप्टेड लाइक आईफोन वगैरह ये इनक्रिप्टेड होते हैं, तो इनक्रिप्टेड एनवायरनमेंट में और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इसको डिटेक्ट करना, ठीक है। Where there is no visibility on the data packets being sent और रिसीव, ठीक है, यहाँ पे ये नहीं दिखाई देता और इसी वजह से जो इनक्रिप्टेड एनवायरनमेंट होता है उसमें इसको डिटेक्ट कर पाना और ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है, आईफोन वगैरह में। और user can ensure all operating systems, जो वी ए वो भी इनक्रिप्टेड होती है, वी पी एन, ठीक है। चलिए खैर, तो user can ensure all operating system and software are up to date so that they would have patches for at least vulnerabilities. मतलब क्या है कि आपको बेसिकली हार्ड तो है इसको प्रिवेंट करना, लेकिन हम कर क्या सकते हैं, तो जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है, जो नए नए अपडेट्स आते हैं ना मोबाइल में, वो आपको अपडेट करके रखना है। तो आपके अपने मोबाइल को अप टू डेट रखना है जिससे कि पैचेस आपके पास आएँ और कम से कम वल्नरेबिलिटीज़ हों आपकी। जैसे मैंने आपको बताया था कि जिसको सॉफ्टवेयर मैन्युफैक्चर है उसको भी उस वल्नरेबिलिटी के बारे में नहीं पता, उसको भी उस बग के बारे में नहीं पता, तो वो कैसे पैचेस निकाले। तो पैचेस आते रहते हैं, जो भी बग हमें पता चलते हैं उसके पैचेस आते रहते हैं, इसीलिए हमारे पास नए नए वर्जन आते हैं सॉफ्टवेयर के अपडेट करने के लिए। तो आप अपने सॉफ्टवेयर जो भी है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको आप अप टू डेट रखें जिससे कि कम से कम उसमें वल्नरेबिलिटीज़ हों, ठीक है। एक तो आपको ये करना है, और क्या करना है, make sense to not side load any app, to download only via Google app, app जो एप्पल ऐप स्टोर है, मतलब बेसिकली गूगल जो प्ले स्टोर होती है ना उससे ही आप डाउनलोड करें, या एप्पल का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो उसकी जो ऐप स्टोर है ना उससे आप डाउनलोड करें।
हमें कई सारी लिंक आती हैं जिससे हम कोई भी जो ऐप वगैरह है वो डाउनलोड कर सकते हैं, तो आपको वहाँ से नहीं करनी है, आपको यहीं से ही करनी है, गूगल प्ले स्टोर से, एप्पल जो ऐप स्टोर है यहाँ से, ठीक है। तो जिस मोबाइल में जो, जैसे एंड्रॉयड में गूगल प्ले होती है तो वहीं से आपको डाउनलोड करनी है, तो साइड लोड नहीं करनी है आपको किसी भी ऐप को। मतलब कहीं किसी वेबसाइट वगैरह पे हमें कोई लिंक मिल जाती है कि यहाँ से आप ऐप डाउनलोड कर लो, तो वो नहीं करना है, ठीक है। ओके, जैसे आप किसी भी वेबसाइट पे जाते हैं ना, एक और चीज़ भी यहाँ पे मिसलीड नहीं होइएगा, किसी भी वेबसाइट पे कोई आ, कोई ऐप की लिंक डली होती है, वो ऐप लेकिन फिर होती गूगल प्ले पे है, तो वहाँ से आप गूगल प्ले पे चले जाएंगे, फिर गूगल प्ले पे हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। लाइक मैं आपको कोई ऐप की लिंक दे दूँ जो गूगल प्ले की है, तो वो गूगल प्ले पर है वो ऐप, तो ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वही ऐप होती है जो ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि कोई भी ऐप हो गई यहाँ पे। Okay, one way to go is to stop using app all together, very very important. यहाँ पे ये थोड़ा सा मुश्किल है। आपकी जो ऐप है ना, आप मोबाइल में यूज़ करते हो, तो जैसे हम फेसबुक की ऐप यूज़ करते हैं, ठीक है, मैसेजर जो यूज़ करते हैं, मैसेंजर फेसबुक का, तो हम ऐप में यूज़ करते हैं। यहाँ पे ऐसा बोला है कि इसको आप ऐप में मत यूज़ करिए, इसकी जगह आप क्या करिए, ब्राउज़र पर इसको ओपन करिए। सोशल मीडिया मेल चेक करना है तो आपको जो, जैसे कि हमारी जीमेल की ऐप है, तो ऐप पे नहीं करना, आपको सोशल मीडिया वगैरह या जो जीमेल वगैरह है उसको ब्राउज़र पे आप ओपन करिए, ठीक है। हाँ, ये कन्वीनियंट नहीं है, लेकिन ये सिक्योर ज़्यादा है। ऐसा एक्सपर्ट ने सजेस्ट किया कि आप कोई भी, जैसे कि आप मेल चेक कर रहे हो तो मेल की ऐप होगी आपके मोबाइल में, तो आपको उस ऐप से ना चलाकर आप ब्राउज़र से चलाइए। सेम इसी तरह से आप फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक आप ब्राउज़र से चलाइए तो ज़्यादा सिक्योर रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रिवेंट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे लेक्चर कंप्लीट होता है। मैंने आपको इसके बारे में सारा डिटेल में बताया। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा अगर पसंद आया तो। Thank you so much, thanks for watching.